नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस चैनल के माध्यम से जानेंगे क्या Supreme Court में भी rti लगाई जा सकती है। तो इसका जवाब है हाँ, आप Supreme Court में भी rti लगा सकते हैं। इसकी जानकारी के लिए इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा अवश्य देखेंगे। जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें तथा इसे एक लाइक करेंगे तथा इसे अधिक से अधिक शेयर करेंगे, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके और वो अपने अधिकार का प्रयोग rti एक्ट के तहत अवश्य कर सके। चलिए किस प्रकार Supreme Court में rti लगाएंगे आप लोग देखें। मैं यहाँ कुछ हिंदी और इंग्लिश में बताने का प्रयास किया हूँ और यह आवेदन भी लिखा हूँ। आप लोग ध्यानपूर्वक इसे बिना स्किप किए हुए अवश्य देखेंगे। ऊपर में लिख देंगे application for information under rti act 2005। आप टाइप भी करवा सकते हैं या हाथ से भी साफ-साफ लिख सकते हैं। सूचना प्राप्त करने के लिए आवेदन प्रपत्र to central public information officer, चूँकि यह केंद्र से संबंधित है इसलिए केंद्र सूचना पदाधिकारी। Supreme Court के होते हैं एडिशनल रजिस्ट्रार, court में रजिस्ट्रार हुआ करता है जिसके लोक सूचना पदाधिकारी एडिशनल रजिस्ट्रार हुआ करते हैं। Supreme Court of India New Delhi, सर्वोच्च न्यायालय नई दिल्ली, यह पिन कोड है 110001। सब्जेक्ट में लिखेंगे requesting to information under rti act, सूचना का अधिकार के अंतर्गत सूचना प्राप्त करने हेतु यह आवेदन लिखा जा रहा है। अपना पूरा नाम लिखेंगे, जो भी हो कोशिश करेंगे अगर आप इंग्लिश में लिख सकते हैं तो हर चीज़ इंग्लिश में लिखें। मैं चूँकि आप लोगों को बताने का प्रयास कर रहा हूँ इसलिए मैंने दोनों में लिखा है। फादर के नाम में भी अपना लिखेंगे, फुल एड्रेस लिखेंगे, पिन कोड, स्टेट, राज्य, जिला स्पष्ट लिखेंगे, पिन कोड अवश्य दे देंगे। यहाँ मैंने पिन कोड छोड़ दिया है इसलिए आप लोगों को मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पिन कोड अवश्य दे देंगे। मैं इसे बाद में यहाँ पे दे दूँगा। चौथा में लिखेंगे इंफॉर्मेशन रिक्वेस्टेड रिक्वायर्ड, जो भी आपको सूचना मांगनी हो, सूचना की आवश्यकता हो, मांगी गई सूचना का वर्णन यहाँ आप पॉइंट टू पॉइंट 1 2 3 जिस पॉइंट में आप जानना चाहते हैं, जो इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं उसे लें। मैंने एक आवेदन स्पीड पोस्ट से भेजा था, इसी संबंध में मैंने सूचना मांगी है कि I had send an application date इतना बाय स्पीड पोस्ट इतना, provide attested copy of my application. मैंने अपने एप्लीकेशन का ही प्रमाणित प्रति मांगा है ए में, एक नंबर में। बी में what is the action taken of my application by chief justice of supreme court in India. Supreme court के मुख्य न्यायाधीश के आदेश क्या प्राप्त हुआ है मेरे एप्लीकेशन पर, इसकी ही जानकारी मैंने मांगी है दो नंबर में। तीसरा में मैंने मांगा है certified photocopy of the entire file should be given, please inform me soon. मैंने संचिका जो भी मेरे आवेदन देने के बाद जो वहाँ संचिका बनी होगी, फाइल बनी होगी, उस सभी का मैंने सर्टिफाइड फोटोकॉपी भी मांगा है। इसलिए आप लोग जो भी सूचना चाहते हैं इस प्रकार इंग्लिश में भी पॉइंट टू पॉइंट लिखेंगे। चूँकि यहाँ जगह की कमी थी इसलिए मैंने यहाँ हिंदी में नहीं लिखा, आप लोगों को हिंदी में समझाने का प्रयास किया हूँ। हो सकेगा तो आगे मैं केवल हिंदी में ही वीडियो बनाऊंगा। और मैं फ़ी के रूप में, चूँकि मैं rti act section seven five इसमें राशन कार्ड वाले को निःशुल्क सूचना दी जाती है, इसलिए मैंने अपना राशन कार्ड संख्या यहाँ दायर किया है। अपना साइन करेंगे, चाहे इंग्लिश हिंदी जिसमें करते हों, सिग्नेचर ऑफ द अप्लीकेंट लिख देंगे, अपना मोबाइल नंबर, ईमेल नंबर भी दे सकते हैं। अपना जिस जगह से आप आवेदन कर रहे हैं, जिस जगह से आप बिलोंग करते हैं, जहाँ से हैं, वहाँ अपना स्टेट और डिस्ट्रिक्ट का यहाँ नाम लिखेंगे, डेट अवश्य दे देंगे। इस प्रकार हम लोग Supreme Court में भी rti लगाकर वहाँ के सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन से आसानी से सूचना प्राप्त कर सकते हैं। जय हिंद।